नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 17 जुलाई दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने घोषणा की है कि 2027 तक किसानों को दिन में भी बिजली मिलेगी। इसके साथ ही बिजली की ट्रांसमिशन लाइन के लिए उन्हें 30 फीसदी ज़्यादा मुआवजा मिलेगा। डिप्टी सीएम ने कहा कि सरकार हर साल पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने वाली 500 छात्राओं को फ्री स्कूटी दी जाएगी। राज्य सरकार स्पेशल ट्रेन चलाएगी। इस ट्रेन के जरिए राजस्थान के लोग अयोध्या में रामलला के दर्शन करने जा सकेंगे। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मातृवंदन योजना के तहत महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य के लिए दस हजार रुपये दिए जाएंगे। दिया कुमारी ने कहा कि दुर्लभ बीमारी से पीड़ित बच्चों को आयुष्मान योजना के तहत पाँच हजार रुपये प्रति माह मिलेंगे। इसके लिए योजना के अंदर ही बाल संबल योजना शुरू होगी। थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों के उपचार के लिए हेमेटोलॉजिकल केंद्र खुलेंगे। प्रदेश में ओपन बोरवेल में बच्चों के गिरने की घटनाओं पर रोक लगाने के लिए अब नए खुदने वाले और पुराने बोरवेल की एंट्री ऑनलाइन पोर्टल पर किया जाना अनिवार्य किया जाएगा। विधानसभा में बजट पर बहस के अंतिम दिन नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली ने सरकार पर 40 बार हमले किए। जूली ने कहा, इनके दो दो मंत्री अग्निवीर हो गए, एक तो मंत्री बन गए लेकिन चुनाव हार गए और दूसरे मंत्री बने और इस्तीफा दे दिया। पेपर लीक के मामले में जूली ने कहा कि हम सिर्फ मछलियों को पकड़ रहे हैं और मगरमच्छ खुले घूम रहे हैं। पेपर लीक बच्चों को आगे बढ़ने से रोक रहा है। सदन की जिम्मेदारी बनती है कि हम सब मिलकर इस पेपर लीक का सफाया करें। हमारे एक दूसरे पर आरोप लगाने से उन बच्चों का भविष्य नहीं बन रहा है जो जीवन में कुछ करना चाहते हैं। जूली बोले, कांग्रेस राज के जनहित की स्कीम्स को आपने बंद कर दिया। मुख्यमंत्री जी आप भले आदमी हैं, आपसे गरीबों की स्कीम्स बंद करवा कर ये सांप पाप का घड़ा आप पर फोड़ना चाहते हैं। जूली ने अयोध्या, प्रयागराज, बद्रीनाथ में बीजेपी की हार पर तंज कसते हुए कहा कि आपको तो ब्रह्मा, विष्णु, महेश ने खारिज कर दिया। कोटा जिले में पत्नी की हत्या के करीब तीन साल पुराने मामले में न्यायालय अपर जिला एवं सेशन न्यायाधीश ने आरोपी पति 35 वर्षीय इमरान उर्फ बबलू निवासी विज्ञान नगर को आजीवन कारावास की सजा व एक लाख पच्चीस हजार के अर्थदंड से दंडित किया है। आरोपी ने अपनी पत्नी रिजवाना की हत्या कर दी थी। आरोपी इमरान ने रिजवाना उर्फ अंतिम से लव मैरिज की थी। 11 साल पहले आरोपी रिजवाना को भगाकर ले गया था। उस समय अंतिम नाबालिग थी। लव मैरिज के बाद दोनों से तीन बच्चे हुए। आरोपी अपनी पत्नी पर शक करता था, उससे मारपीट करता था, मायके से पैसे लाने का दबाव डालता था। इमरान की मारपीट से परेशान होकर रिजवाना तलाक लेना चाहती थी। वो अपने छोटे बच्चों को लेकर दो महीने से बालाकुंड इलाके में किराए पर रहने लगी। 18 अगस्त को आरोपी ने पत्नी की हत्या कर दी थी।
स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप ने फेक डिग्री बनवाने में मदद करने वाले आरोपी को अरेस्ट किया है। डमी कैंडिडेट बनकर उसे टीचर भर्ती परीक्षा का एग्जाम देते भी पकड़ा था। एसओजी मामले में पूर्व में उसके साथियों को अरेस्ट कर चुकी है। एडीजी वीके सिंह ने बताया कि फर्जी डिग्री बनवाने में मदद करने वाले इकतीस वर्षीय आरोपी महेंद्र सिंह बिश्नोई निवासी भीनमाल जालोर को अरेस्ट किया है। अजमेर के सिविल लाइंस थाने में फेक डिग्री के दर्ज मामले में एसओजी की जांच में आरोपी महेंद्र सिंह के पूर्व में अरेस्ट कमला कुमारी और ब्रह्मा कुमारी के नाम से मेवाड़ यूनिवर्सिटी चित्तौड़गढ़ में एमए हिंदी की फेक डिग्री बनवाना सामने आया। मामले में आरोपी कमला कुमारी का भाई दलपत सिंह व अन्य भी शामिल थे। जयपुर में आयोजित प्राथमिक विद्यालय अध्यापक लेवल वन सीधी भर्ती परीक्षा 2022 में आरोपी दलपत सिंह के भाई ओम प्रकाश बिश्नोई की जगह डमी अभ्यर्थी के रूप में आरोपी महेंद्र सिंह एग्जाम देते पाया गया था। राजस्थान में धीमा पड़ा बारिश का दौर तेज होगा, जो अगले तीन दिन जारी रहेगा। मौसम विभाग ने आज उदयपुर संभाग के चार जिलों सिरोही, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा में अति भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। सत्ताईस जिलों में बारिश का येलो अलर्ट है। इनमें से आठ जिलों उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, झालावाड़, पाली, राजसमंद, जालोर, भीलवाड़ा और बूंदी में भारी बारिश की संभावना है। वहीं पिछले 24 घंटे में जयपुर ग्रामीण, अलवर, झालावाड़, सीकर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर समेत कई जगह हल्की से मध्यम बारिश हुई। जयपुर के जोबनेर और नीमका थाना में 22, प्रतापगढ़ के दलौत में 20, अलवर के बानसूर में 17, डूंगरपुर के बिछीवाड़ा में 6 और धौलपुर में 8 एमएम बरसात दर्ज हुई। अजमेर, चित्तौड़गढ़, कोटा, चूरू और हनुमानगढ़ में हल्की बारिश हुई। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने जल जीवन मिशन घोटाले में पूर्व जलदाय मंत्री महेश जोशी के करीबी संजय बड़ाया को गिरफ्तार किया है। घोटाले में ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग कानून की धाराओं के तहत यह चौथी गिरफ्तारी की है। ईडी अधिकारियों ने बताया कि संजय बड़ाया को सुबह नौ बजे ईडी कार्यालय बुलाया गया और करीब पाँच घंटे तक पूछताछ की गई। नाम न बताने की शर्त पर ईडी ने एक अधिकारी ने बताया कि हमें जेजेएम मामले से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग में बड़ाया की सक्रिय भूमिका का संकेत देने वाले कुछ आपत्तिजनक सबूत और दस्तावेज मिले हैं। जांच में यह पाया गया कि संजय बड़ाया निजी ठेकेदारों और बिचौलियों के साथ सक्रिय रूप से संपर्क में था और पीएचईडी के अधिकारियों की ओर से रिश्वत ले रहा था। संजय पूर्व पीएचईडी मंत्री महेश जोशी का दाहिना हाथ था और पीएचईडी कार्यालय और इसकी फाइलों में उसका दखल था। सिरोही कोतवाली पुलिस ने शहर स्थित बुद्धा स्पा पर कार्रवाई करते हुए तीन युवतियों और सात युवकों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने विशेष सूचना पर यह कार्रवाई की। जानकारी के अनुसार पुलिस ने शहर के बुद्धा स्पा पर दबिश कार्रवाई करते हुए आबू रोड निवासी कनिष परिहार, जवाल निवासी गिरीश माली, गोल निवासी हेमंत कुमार वैष्णव, सानवाड़ा निवासी निकेश कुमार प्रजापत, हरणी अमरापुरा देवरत निवासी रतनपुरा गोस्वामी, हरणी अमरापुरा निवासी रूपाराम कल्बी और कमलेश कुमार प्रजापत को गिरफ्तार किया।
इनके साथ ही कालकाजी साउथ दिल्ली, मुर्शिदाबाद वेस्ट बंगाल और ठाणे महाराष्ट्र निवासी तीन युवतियों को भी गिरफ्तार कर थाने लाए। भारतीय रेलवे के उपक्रम Indian railway catering and tourism corporation ने श्रद्धालुओं की मांग को ध्यान में रखते हुए दक्षिण भारत दर्शन यात्रा ट्रेन चलाने का फैसला किया है। यह यात्रा 15 अगस्त को श्रीगंगानगर से रवाना होकर via Hanumangarh, Sadulpur junction, Churu, Sikar junction, Ringas junction, Jaipur junction, Sawai Madhopur junction और कोटा जंक्शन से यात्रियों को लेती हुई जाएगी। इस यात्रा की अवधि 12 दिन की है, जिसमें रामेश्वरम, मदुरै, कन्याकुमारी, मल्लिकार्जुन तथा तिरुपति बालाजी दर्शन का मौका मिलेगा। आईआरसीटीसी के संयुक्त महाप्रबंधक पर्यटन योगेंद्र सिंह गुर्जर ने बताया कि यात्रा को दो श्रेणियों स्टैंडर्ड कैटेगरी व कंफर्ट कैटेगरी में विभाजित किया गया है। स्टैंडर्ड कैटेगरी का मूल्य बत्तीस हजार पाँच सौ पैंसठ रुपये रखा गया है, जिसमें एसी ट्रेन, नॉन एसी आवास तथा नॉन एसी बसों की व्यवस्था रहेगी। दिल्ली एनसीआर क्षेत्र की 10 साल पुरानी कार जीप का प्रदेश में अब रजिस्ट्रेशन कराना महंगा हो गया है। बढ़ते पॉल्यूशन की वजह से सरकार ने इन गाड़ियों पर दी जा रही छूट में कमी कर दी है। छूट अधिक होने की वजह से राजस्थानी सहित अन्य जिलों में 10 साल पुरानी गाड़ियों की बिक्री अचानक बढ़ गई थी। पहले दिल्ली एनसीआर में पुरानी गाड़ियों को लाने पर परिवहन विभाग द्वारा टैक्स में 80 प्रतिशत तक छूट दे रखी थी। अब बजट में इसे घटाकर महज पच्चीस फीसदी कर दिया है। बजट में टैक्स लगाने के बाद दोपहिया वाहन महंगे हो गए हैं। पहले दोपहिया वाहनों पर चार प्रतिशत टैक्स था, अब इसे बढ़ाकर आठ प्रतिशत कर दिया गया है। ऐसे में एक लाख रुपए की बाइक पर आठ हजार टैक्स लगेगा, पहले चार हजार लगता था। वहीं बारह सौ सीसी की गाड़ियों पर टैक्स में दो प्रतिशत बढ़ोतरी की है। बारह सौ सीसी से अधिक क्षमता की डीजल कार पर अब बारह प्रतिशत टैक्स लगेगा। सांचौर जिले के धमाना गांव की सरहद में ट्रेलर व स्विफ्ट कार की टक्कर हो गई। हादसे में कार में सवार दो भाइयों की मौत हो गई। हादसा ओवरटेक के कारण हुआ है। जानकारी के अनुसार एनएच अड़सठ पर ट्रेलर सिवाड़ा से सांचौर की तरफ आ रहा था, जबकि कार सांचौर से बाड़मेर की तरफ जा रही थी। इस दौरान धमाना गांव की सरहद में कार ने अपने आगे चल रहे वाहन को ओवरटेक किया। इस दौरान कार रॉन्ग साइड में जाकर सामने से आ रहे ट्रेलर से भिड़ गई। हादसे में 19 वर्षीय राहुल सिवाड़ा व 18 वर्षीय कृष्ण की मौके पर ही मौत हो गई। परिजनों से मिली जानकारी के अनुसार राहुल बाड़मेर जिले के सैडवा में सोने चांदी की दुकान पर नौकरी करता है। वह सांचौर में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए गए थे। राहुल बारहवीं में पढ़ने वाले चचेरे भाई कृष्ण को साथ लेकर गया था। कागजी खाना पूर्ति कर वापस घर लौट रहे थे कि तभी यह हादसा हुआ। पुलिस हादसे की जांच कर रही है।
राजधानी जयपुर में परिचित युवक द्वारा युवती से रेप का मामला सामने आया। खोनागोरियान थाने में कनौता निवासी 32 साल की युवती ने रिपोर्ट दी कि वह जॉब की तलाश कर रही थी। इस दौरान उसकी स्वामी शरण सिंह से मुलाकात हुई। दोनों आपस में अच्छे परिचित हो गए। मई 2024 में आरोपी स्वामी शरण ने पीड़िता को जॉब लगाने का झांसा देकर बहाने से खोनागोरियान इलाके में बुलाया। मिलने जाने पर जॉब दिलाने का झांसा देकर जबरन रेप किया। जॉब लगाने का झांसा देने के बाद आरोपी उसे धमकाने लगा। खोनागोरियान पुलिस ने पीड़िता का मेडिकल करवाकर जांच शुरू कर दी है।